हेलो फ्रेंड्स, हम हैं The Two Founders. आज हम बात करने वाले हैं बाली की 9 डेज़ itinerary की।
तो अगर आप बाली जाने का प्लान कर रहे हैं और आपके प्लानिंग डेज़ 9 से 10 दिन के लिए है तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है और इस वीडियो को एंड तक देखना बिल्कुल ना भूलें।
तो सीधे पॉइंट पे आते हैं और डे वन पे जाते हैं। और डे वन पे आपकी फ़्लाइट, अगर आपने सुबह की फ़्लाइट पकड़ी होगी, जैसे कि ज़्यादातर बाली की फ़्लाइट्स होती हैं इंडिया से, तो आप दोपहर तक तो वहाँ पहुँच ही रहे होंगे।
तो इतनी लंबी जर्नी के बाद आप इतना ज़्यादा थक चुके होंगे कि आपका ऐसा मन करेगा कि बस अब मैं अपनी प्रॉपर्टी पे पहुंच जाऊं। तो इसलिए हम सजेस्ट करते हैं कि आपका जो डे वन है वो एयरपोर्ट के पास से ही शुरू हो।
तो एयरपोर्ट के पास या तो कूटा है या फिर चैंगू है, जहाँ पे सबसे अच्छी प्रॉपर्टीज़ हैं। और हम जब बाली गए थे तो हमने अपनी जो डे वन था वो कूटा से ही स्टार्ट किया था और हम लाया डे डाउन कूटा में रुके थे, जो बहुत ही अच्छी प्रॉपर्टी है। इसके अलावा भी और भी ऑप्शंस है जो हम नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रहे हैं, आप उन्हें देखना मत भूलिएगा। और आप क्योंकि दोपहर तक पहुँचेंगे वहाँ पे अपनी प्रॉपर्टी तक, जैसा भी हमने बताया, तो आप स्टार्ट डे वन ऐसे कर सकते हैं कि पहले पहुँच के थोड़ा सा आराम करिए, थोड़ा फ्रेशन अप हो जाइए और शाम तक सनसेट देखने के लिए आप कूटा बीच या फिर चेंगू बीच जा सकते हैं, जो भी आपके नियरेस्ट हो आपकी प्रॉपर्टी के।
डिनर के लिए कूटा और चांगू में बहुत ज़्यादा अच्छे ऑप्शंस हैं। कुछ अच्छे ऑप्शंस हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में भी डाल रखे हैं, आप उन्हें भी चेकआउट कर सकते हैं।
डे टू की फ्रेश शुरुआत जो है आप बाटू बलाउंग टेम्पल और ताना लॉट टेम्पल से कर सकते हैं। मॉर्निंग में ही जाने को हम इसलिए सजेस्ट करें कि भीड़ बहुत कम होती है और आपको बहुत ही अच्छा वहाँ पे उस टाइम पे व्यू रहेगा।
बाली हमेशा ही पॉपुलर डेस्टिनेशन स्पॉट रहा है लोगों में और इसलिए हमेशा ही वहाँ भीड़ रहती है, चाहे वो वेट सीज़न की हो या फिर ड्राई सीज़न की हो।
इसलिए वहाँ के जितने भी पॉपुलर फ़ोटो स्पॉट्स हैं आप ट्राई करिए कि उन्हें नॉन पीक आवर्स में ही एक्सप्लोर कर लीजिए, जिससे आपकी फ़ोटोज़ भी बहुत सुंदर आ जाएंगी और आप उन चीज़ों को बहुत ही अच्छे से इंजॉय भी कर पाएंगे। अब डे टू का जो मेन फोकल पॉइंट है जो हमारी itinerary के हिसाब से, वो है सेमिनियाक। तो जो टेम्पल्स हम आपको एक्सप्लोर करा रहे हैं वो सेमिनियाक से नॉर्थ में हैं और आप वो टेम्पल्स एक्सप्लोर करके जब वापस आ रहे होगे तो सेमिनियाक जो वहाँ का सबसे बिजिएस्ट और सबसे हैपनिंग प्लेस है, वहाँ पे आप अपनी शाम और दिन बिता सकते हैं, जहाँ पे वहाँ के सबसे अच्छे बीच क्लब्स, डे और नाइट क्लब्स हैं। तो वहाँ पे आप अपना पूरा दिन बहुत ही अच्छे से बिता सकते हैं।
तो डे थ्री स्टार्ट करते हैं हम गरुड़ विष्णु कल्चरल पार्क। ये जगह इतनी बड़ी है कि आपका आधा दिन वहाँ एक्सप्लोर करने में निकल जाएगा। तो आराम से ब्रेकफास्ट करिए और निकल पड़िए गरुड़ विष्णु कल्चरल पार्क के लिए।
तो भाई ये जो जगह है आपको बाली की सारी कल्चरल हेरिटेज सिर्फ एक दिन में ही दिखा देगी। यहाँ पे पूरे बाली की सबसे टॉलेस्ट स्टैचू लगी हुई है, जो आप बाली में कहीं पे भी जाएंगे आपको नज़र आएगी। तो आप अपना आधा दिन यहीं पे यहाँ पे स्पेंड करिए, उसके बाद निकल पड़िए उलुवाटू टेम्पल के लिए।
लेकिन उलुवाटू जाने से पहले आप पांडव बीच और ग्रीन बॉल बीच दोनों एक्सप्लोर करते हुए ज़रूर जाइएगा।
ग्रीन बॉल बीच के पास में अच्छे डे क्लब्स हैं जो हम आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। इसके बाद वहाँ पे आप लंच करने के बाद उलुवाटू टेम्पल शाम तक पहुँचने का प्लान करिए, क्योंकि उलुवाटू टेम्पल एक क्लिफ है और वहाँ से बहुत ही सुंदर सनसेट पॉइंट है और इस सनसेट पॉइंट को आप बिल्कुल भी मिस नहीं करिएगा।
तो सनसेट तो हो गया, अब हमें अगले दो दिन नूसा पेनिडा जाना है, तो उसकी भी तो तैयारी करनी है।
तो फटाफट चलते हैं कूटा, इससे कि पहले हमारे टूर प्लानर्स अपनी शॉप बंद करके चले जाएं।
बाली से नूसा पेनिडा का दो दिन का टूर आप कूटा के किसी भी लोकल टूर ऑपरेटर के पास बुक करा सकते हैं और आप उनसे ईजिली प्राइस नेगोशिएशन करा सकते हैं अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से। हमने भी कराई थी और वहाँ के टूर ऑपरेटर्स इसमें बहुत हेल्प करते हैं। डे फोर में आपको निकलना है बाली से नूसा पेनिडा के लिए, जिसके लिए आपको डे थ्री के एंड में ही आपका जो टूर ऑपरेटर था वो आपको अपने आपके कैब ड्राइवर का नंबर दे देगा, जो आपको आपकी प्रॉपर्टी से पिकअप करेगा बाली से और आपको हार्बर है वहाँ तक लेके जाएगा और आपकी जो फेरी है उसका टिकट आपको हैंड ओवर करेगा।
क्योंकि फेरी मॉर्निंग की ही होती है मोस्टली, तो आप नूसा पेनिडा 10 या 11 बजे तक मॉर्निंग के ईजिली पहुंच सकते हैं। 12-1 आपको बच जाएंगे चेक इन करने में। क्योंकि आपने 2 दिन का टूर प्लान बुक किया है तो आपका कैब ड्राइवर रेडी होगा आपकी प्रॉपर्टी पे आपको वेस्ट नूसा पेनिडा घुमाने के लिए, जहाँ पे 3 फेमस प्लेसेस हैं, क्रिस्टल बे, ब्रोकन बीच और केलिंगन बीच।
तो डे फोर में आप मोस्टली सबसे वहाँ की इंपॉर्टेंट जगह कवर कर चुके होंगे। तो बचा डे फाइव। डे फाइव में आप डायमंड बीच और एंजल्स बिलाबोंग घूम सकते हैं और साथ ही वहाँ के जो वाटर एक्टिविटीज़ है आप वो भी कर सकते हैं, जैसे कि snorkelling. By the end of the day five आप वहाँ पे रिलैक्स करिए और क्योंकि आपको डे सिक्स पे वापस बाली जाना है। अब डे सिक्स से हम आपको पहुँचाने वाले हैं बाली के हार्ट यानी कि उबुद। अब उबुद में आपको देखने को मिलेगा फॉरेस्ट, वाटरफॉल्स और mountains।
By the afternoon day 6 के आप उबुद में सेटल हो चुके होंगे। थोड़ा सा रेस्ट कीजिए और निकल पड़िए उबुद के मोस्ट पॉपुलर प्लेस अला सरुन के लिए।
कृत्या उबुद और अलास रूम, ये वहाँ का सबसे फेमस डे क्लब है उबुद का, जहाँ पे आप सारी एक्टिविटीज़ अंदर ही जाके कर सकते हैं। वहाँ की एक बार एंट्री फ़ीस आपको देनी पड़ती है जो शायद आपको लगे कि हाँ ज़्यादा है, लेकिन अंदर जाके आप सारी की सारी जो भी एक्टिविटीज़ हैं वहाँ की, चाहे वो बाली स्विंग हो या और भी राइस टेरेस वॉक हो, वो सब चीज़ें अंदर ही हैं। उनकी इतनी बड़ी प्रॉपर्टी कि आप सब कुछ वहीं कर सकते हैं और वो सब चीज़ें मोस्टली फ्री ऑफ कॉस्ट हैं अंदर जाके।
तो डे 7 पर हम चलते हैं बाली के मोस्ट पॉपुलर फ़ोटो स्पॉट यानी गेट ऑफ हेवन पे।
तो गेट ऑफ हेवन जो है वो लेम्पुयंग टेंपल में है और आप उबुद में जिस भी जगह पे रुके होंगे वहाँ से आपको लेम्पुयंग टेंपल जाने में लगभग एक घंटा तो आराम से लगेगा। तो आप ट्राई करिए कि आप अर्ली मॉर्निंग अगर निकल सकते हैं तो बहुत ही अच्छा रहेगा, क्योंकि वहाँ पे आप सनराइज़ देख पाएंगे और वो फ़ोटो बहुत ही अच्छी आती हैं और सनराइज़ की लाइट में। तो सेकेंड हाफ जो है डे सेवन का आप आ सकते हैं वाटर पैलेस उबुद में। ये बहुत ही यूनिक और बहुत ही पिक्चरेस्क्यू प्लेस है और यहाँ पे एक बहुत ही सुंदर सा कैफ़े भी है, कैफ़े लोटस, जहाँ पे अपना टाइम स्पेंड कर सकते हैं। डे एट पे घूमते हैं बाली के वाटरफॉल्स।
तो उबुद में एक लंबी लिस्ट है वाटरफॉल्स की जो आप एक्सप्लोर कर सकते हैं, जिसकी लिस्ट हम नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, जिसमें से आप चूज़ कर सकते हैं जो भी आपके प्लेसेस नियर बाय हों। और इस लंबी लिस्ट में से तीन वाटरफॉल्स तो ऐसे हैं जो आपको मिस नहीं करने चाहिए, जिनमें से पहला है तेगेनुंगन वाटरफॉल, दूसरा है नुंगनुंग वाटरफॉल और तीसरा है कंटोलम्पो वाटरफॉल। हाँ, नाम बहुत अजीब से है लेकिन जगह बहुत सुंदर है।
और इन सारे ही वाटरफॉल्स के आसपास, हर वाटरफॉल के आसपास छोटे छोटे फूड स्पॉट्स भी हैं, तो आपका लंच या फिर ब्रंच बहुत इजीली हो जाएगा।
अब डे नाइन पे आपको वापस निकलना है बाली से, तो आप आराम से वहाँ पर रिलैक्स करिए, बालीनीज़ मसाज कराइए या फिर फुट मसाज कराइए और पूरी तरह से रिलैक्स होके वापस घर जाने की तैयारी करिए। तो ये थी हमारी बाली की नाइन डेज़ itinerary. और अब इसमें आपके जो भी डाउट्स या क्वेरीज हों आप हमसे ज़रूर पूछिए हमारे कमेंट सेक्शन में। और हम दोनों को ही ऐसा लगता है कि इन नौ दिनों में आप इससे ज़्यादा हैपनिंग और इससे ज़्यादा एक्सप्लोरिंग अपनी itinerary नहीं कर सकते। तो this is the best itinerary जो हम आपको ऑफ़र कर सकते हैं और हम जो सजेस्ट कर सकते हैं।
इसी के साथ हम वीडियो कंक्लूड करते हैं और इस पूरे वीडियो के जितने भी की पॉइंट्स हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, वो सारे हमने डिस्क्रिप्शन में डाले हैं, आप उन्हें चेक करना बिल्कुल ना भूलें। तो इसी के साथ मिलते हैं हम नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye, take care.
Bye bye, tata.